YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ Triangle चैप्टर है, ये क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स है। इसकी हम एक्सरसाइज आज स्टार्ट करेंगे 6.4। आइए शुरू करते हैं। देखिए इसमें जो बताया गया, पहले थोड़ी सी थ्योरी और प्रमेय देख लेते हैं। उसमें क्या है, बताया गया कि समरूप यानी सिमिलर ट्रायंगल्स के एरिया के बारे में हमें पढ़ना है। यानी जो दो सिमिलर ट्रायंगल्स होते हैं में उनके संगत भुजाओं के अनुपात एक ही यानी समान रहते हैं। क्या आप सोचते हैं कि इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों के अनुपात और इनकी संगत भुजाओं के अनुपात में कोई संबंध है? यानी इनका जो एरिया है, एरिया और इनकी भुजाएँ जो हम रेशियो में अभी तक लिखते आए हैं, उनके बीच में क्या कोई संबंध हो सकता है? तो बिल्कुल संबंध हो सकता है कि वह क्षेत्रफल को वर्ग मानकों यानी स्क्वायर में नापा जाता है। यानी हम कभी भी यूनिट इसका मात्रक देखते हैं तो आप स्क्वायर मीटर या स्क्वायर सेंटीमीटर इस तरीके से लिखते हैं, तो आप ये आशा कर सकते हैं कि क्षेत्रफलों यानी एरियाज के अनुपात के संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होगा। ये हम इस प्रमेय के माध्यम से सिद्ध करेंगे। देखिए दो समरूप यानी दो सिमिलर ट्रायंगल्स हमने यहाँ पर कंसीडर किया, आपकी टेक्स्ट बुक में है, आप देख लीजिए, अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कर लीजिए ये पेज, और आप देखिए कि यहाँ पर क्या इनके संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर, ये स्टेटमेंट आपको याद भी करना होगा कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों के अनुपात अगर हम लिखते हैं, एरिया लिखते हैं, एरिया इधर लिखा हमने इधर इस साइड में, तो इधर जैसे हमने लिख दिया ए बी स्क्वायर बटे, तो यहाँ क्या लिख देंगे पी क्यू स्क्वायर। इस तरीके से चीज़ों को हम यहाँ कंसीडर कर सकते हैं। तो आइए इसी चीज़ को यहाँ हम समझते हैं। आगे आपका जो एक आपके ही टेक्स्ट बुक में दिया गया है उसी ही समझ लेते हैं। वहाँ पर दो आपके पास आ, बने हुए हैं डायग्राम। उन डायग्राम में देखिए ये हम लिख सकते हैं। जैसे अगर हमने कह दिया कि ये सिमिलर है, सिमिलर प्रूफ करना हम जानते हैं, तो ये कंडीशन किस प्रकार से आएगी इसको हम समझते हैं। तो सिमिलर हमारे पास है, ऑलरेडी ये कंडीशन दी गई है। तो देखिए एरिया हम क्या लिखते हैं, हाफ बेस हाइट लिखते हैं। यानी जो किसी भी ट्रायंगल का हम एरिया लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, एक बटे दो हाफ बेस इंटू हाइट, यही तो लिखते हैं, ये चीज़ लिखते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पर इस फॉर्मूले का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। दोनों के लिए पी और क्यू के लिए हमने यहाँ पर देखिए प्रयोग कर दिया, हाफ बेस इंटू हाइट। फिर रे-, रेशियो में लिखना है तो हमने डिवाइड कर दिया, तो ए बी बटे पी क्यू आर एरिया के रूप में लिख दिया।
One by one by two cancel हो गया, ये चीज़ बचती है यहाँ पर। जब यहाँ पर बच गई तो ये इस क्वेश्चन हमने फर्स्ट कह दी यहाँ पर। अब उसके बाद हमने दो अलग से ट्रायंगल्स, उसके छोटे ट्रायंगल्स ले लेते हैं और उनको हम सिद्ध करते हैं। तो जैसे ही हम सिद्ध करेंगे तो उनके भी एरियाज के रूप में हमें ये चीज़ कंसिडर होके मिल जाती है। जब मिलेगी तो दोनों को जब हम पास में रखेंगे तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये स्क्वायर के रूप में मिल जाएगी। तो ये तो एक भुजा के रूप में मिली हमें। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि ये सभी भुजाओं के बराबर हम लिख सकते हैं, चाहे ए बी बटे P Q, B C square बटे क्यू आर, सी ए बटे आर पी। हम इस फॉर्मूले का हम यूज़ कर सकते हैं। मेनली हमारे पास क्या होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए और जो है base into height, half base into height के फॉर्मूले का हम प्रयोग करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपनी एक्सरसाइज को। देखिए यहाँ पर जो है हमारे पास जो एक्सरसाइज है, मान लीजिए कि एक Triangle है आपके पास जो सिमिलर यहाँ पर गिवन किया गया है। कहा गया है कि ए बी सी और एक डी ई एफ जो है वो सिमिलर ट्रायंगल्स है। तो जब सिमिलर ट्रायंगल्स है तो आपको इसमें कुछ करना ही नहीं। उनमें कहा कि क्रमशः 64 एंड 121 सेंटीमीटर स्क्वायर ये दोनों एरिया दिए गए हैं और ई एफ एक साइड आपको यहाँ पर दी गई तो बी सी आप ज्ञात कर लीजिए। तो देखिए ई एफ दी गई है यहाँ पर, तो इधर ही की आप बी सी ले लीजिए और उसका होल अप स्क्वायर कर दीजिए। तो आइए इसको लगाते हैं पहले क्वेश्चन को। तो पहला क्वेश्चन जो आपके पास आएगा, तो फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि एरिया जो आपके पास है, जो एरिया है ए बी सी का, वो कितना दिया गया, 64 सेंटीमीटर स्क्वायर प्रोवाइड कराया गया है। इसी प्रकार एक एरिया और आपको दिया गया है, देखिए एरिया दिया गया है, ये डी ई एफ है, इसमें दिया गया है आपको one two one centimetre square. आपको दिया क्या क्या है ये आप देख लीजिए। फिर आपको एक साइड दी गई है, ये क्या साइड दी गई है, 15.4 सेंटीमीटर, ये चीज़ इतनी दी गई है। अब आप जानते हैं जब ये सिमिलर होते हैं तो आपको अभी हमने एक फार्मूला प्रमेय के थ्रू बताया, एक एरिया लिखेंगे, आप लिखेंगे A B C divided by area D E F equal to, जैसे वहां पर बी सी दिया था तो आपको बी सी फाइंड आउट करना है, तो ये B C square divided by आप यहाँ पर क्या लिखोगे, ई एफ का होल अप स्क्वायर। तो यहाँ देखिए जो आपको यहाँ पर गिवन है तो आप गिवन में क्या रख दोगे, यहाँ तो आपके पास बी सी ही रहेगा, यहाँ एरिया आपको जो दिया गया है वो 64 दिया गया है, divided by one two one equal to B C हमें फाइंड आउट करना है। और नीचे आपको क्या दिया गया है, नीचे आपको दिया गया है 15.4 का होल अप स्क्वायर। ये चीज़ आपको प्रोवाइड कराई गई है। आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं या दोनों तरफ होल अप स्क्वायर कर सकते हैं। तो जैसे ही आप अगले स्टेप में लिखेंगे तो ये कुछ इस तरीके का पैटर्न आप बना सकते हैं। बी सी यहाँ 15.4 का whole up square equal to यहाँ देखिए 8 और आप इसको क्या लिख सकते हैं 11 का होल अप स्क्वायर। तो होल अप स्क्वायर दोनों तरफ से हटा सकते हैं तो आपके पास सिंपल सा क्या बनेगा, बी सी बटे 15.4 इक्वल टू 8 डिवाइडेड बाई 11, ये चीज़ बन जाएगी। अब बहुत आसान सा हो जाता है। इसके बाद आप चाहते तो स्क्वायर ना कर, सीधे स्क्वायर कर भी सकते थे, उसमें उसी से मल्टीप्लाई कर सकते थे, और नहीं अगर आप इस तरह सॉल्व करना चाहते हैं तो इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। आप सिंपल सा क्वेश्चन हो गया, ये बन गया। तो आप यहाँ पर लिखेंगे बी सी इक्वल टू, यहाँ क्या बनेगा आपके पास आके, यहाँ तो आपके पास 8 है मल्टीप्लाइड बाई 11 है डिवाइडेड बाई आपके पास क्या आएगा, यहाँ आपके पास 8 11 डिवाइडेड बाई 11, देखिए यहाँ पर है 8 डिवाइडेड बाई 11, आप इधर से लाएंगे तो क्या मिलेगा, 15 डिवाइडेड बाई 4 बनता है। अब जैसे ही आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, देखिए यहाँ तो 8 है तो यहाँ 11 वन जाए 11.4, तो आप इसको डिवाइड मल्टीप्लाई कर लीजिए 8 मल्टीप्लाइड बाई 1.4, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 8 से तो आठ चौको बत्तीस के दो पॉइंट वन एंड वन, ये आपका सेंटीमीटर में बीसी की लेंथ हो जाती है। यही आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी थी। तो इस प्रकार आप आसानी से क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या है, आपके पास एक समलंब दिया गया है जिसकी सामने आमने सामने की साइड्स पैरेलल होती हैं लेकिन इक्वल नहीं, ये जरूरी नहीं। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि समलंब है और इन्होंने कहा कि A B parallel D C, यानी ये साइड इस साइड के डी सी लिख देते हैं, ये इसके पैरेलल है, गिवन है। और विकर्ण बिंदु बिंदु ओ पर जो है प्रच्छेद करते हैं, इस पे ये ओ बिंदु पर प्रच्छेद करते हैं। यदि A B two times C D है, यानी सी डी के टू टाइम्स है, तो इस तरीके से छोटी और बड़ी हम बना सकते हैं। वहाँ त्रिभुज ए ओ बी, ए ओ बी यानी इस त्रिभुज की और एक इस त्रिभुज की सी ओ डी के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, आइए इसको ट्राई करते हैं। सबसे पहले आपको डायग्राम एक बना देते हैं, क्योंकि टू टाइम्स कहा तो नीचे की एक साइड हम बड़ी बना लेंगे, एक छोटी बनाएंगे। ये कुछ इस तरीके का बनता है। तो यहाँ हम लिखेंगे ए बी, क्योंकि वो टू टाइम्स है तो उसलिए लगना भी चाहिए, तो इस तरीके से हमने बनाया इसको। अब यहाँ देखिए आप क्या है, ये विकर्ण बनाए गए, इन विकर्ण को जब हम बनाएंगे तो ये ओ बिंदु पर कट करेंगे, ऐसा कुछ इन्होंने बताया। अब यहाँ पर दो चीज़ें तो आपको दे दी गई थी कि ये पैरेलल है और यानी जो समलंब है हमारे पास, तो कहा गया कि ए बी जो है वो पैरेलल है डी सी के, और जो डी सी है, जो डी सी है जो आपको प्रोवाइड कराई गई है, जो यानी हम ए बी को कह सकते हैं सीधा, यानी आपको लिखा होगा आपकी देखिए क्वेश्चन में A B equal to two times D C भी यहाँ पर गिवन है। ये चीज़ें हमें यहाँ पर गिवन है और विकर्ण ओ बिंदु पर करते हैं। तो हम यहाँ पर देख लिए, कंसीडर कर सकते हैं Triangle ए ओ बी जो हमको सिद्ध करना है, और कौन सा एक Triangle लेना है उसके जस्ट अपोजिट वाला, और Triangle सी ओ डी ये हमें लेना है। तो देखिए इसमें क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हम इसको सिमिलर प्रूफ करेंगे, और जैसे ही हम सिमिलर इसको प्रूफ करेंगे तो अब देखिए यहाँ आपको क्या मिलेगा, A O B equal to A O B, ये वाला Triangle. इसी तरीके से इधर का Triangle होगा तो उसको क्या कर सकते हैं, Triangle सी ओ डी, ये क्या होंगे, शीर्षाभिमुख कोण होंगे। क्या होंगे, ये लिख देंगे यहाँ पर, ये लिखेंगे शीर्ष अभिमुख, शीर्ष अभिमुख कोण के कारण ये इक्वल होंगे। इसी प्रकार आप आगे भी लिख सकते हैं आसानी से। ये तो एक पहला पॉइंट हो गया, और फिर दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं इसी Triangle में, जिससे आसानी से आप दूसरा Triangle आपको देखिए मिलेगा ओ ए बी। आप देखिए इस डायग्राम में ओ से चलेंगे, ए पे आएंगे और फिर बी पे जाएंगे, इस ये Triangle हो गया यानी आपका। दूसरा Triangle की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो एक ओ से चलेंगे, सी की तरफ जाएंगे और डी की तरफ चले जाएंगे, तो ये आपको एकांतर कोण, इनको हम कहते हैं Triangle ओ ए बी, ये जो है आपको मिलेगा A O B equal to triangle O C D. ये क्या है, एकांतर कोण है। एकांतर कोण आपको ये मिल जाएगा, इस कारण ये क्या होगा, दोनों सेम होंगे। तो इस प्रकार क्या होगा कि ए ए समरूपता, समरूपता से ये Triangle क्या होंगे, ए ओ बी सिमिलर हो जाएंगे Triangle सी ओ डी के लिए, सिमिलर हो गए। अब सिमिलर हो गए तो सिमिलर हो जाने के बाद हम इसे लिख सकते हैं आसानी से area triangle A O B equal to पहले ए बी का होल अप स्क्वायर, नीचे बटे में कर देते हैं area triangle C O D बटे में क्या आ जाएगा यहाँ डी सी का होल स्क्वायर। अब क्योंकि यहाँ पर क्या कहा गया था, हमें एक चीज़ प्रोवाइड कराई गई थी, कहा गया था कि A B equal to two times C D है या डी सी है, जो भी है, तो उन दोनों को हम यहाँ पर रख देते हैं। तो हम दोनों रखेंगे, जैसे ही हम इस जगह पर इस, अ, मान को रख देंगे तो यहाँ हमें ए बी की जगह पर हम two times D C provide कराएंगे। जैसे ही पुट करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको क्या मिलेगा, इस जगह पर आपको मिल जाएगा four D C square divided by D C. तो ये डी सी और ये डी सी कैंसिल आउट हो जाएगा, और कैंसिल आउट हो जाने के बाद आपके पास यहाँ क्या आएगा, एरिया, देखिए Triangle ए ओ बी यहाँ होगा और एरिया Triangle होगा आपके पास C O D, C O D. अब देखिए क्या अनुपात बनता है, दोनों का अनुपात जो बनेगा area triangle A O B divided by area triangle C O D equal to four ऊपर आया नीचे वन आया। यानी हम सीधा लिख सकते हैं कि जो अनुपात हमें मिलेगा वो फोर is to one में हमें अनुपात मिल जाएगा। तो इस प्रकार हम इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए आपके पास क्या बताया गया है।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में है, कहा गया कि एक आकृति दी गई है जो डायग्राम आपका यहाँ पर बना हुआ है, इसका एक ही आधार पर, यानी एक ही आधार बी सी, बी सी ये समझिए, आधार बी सी पर दो त्रिभुज, एक ए बी सी, एक ए बी सी, एक इधर का त्रिभुज मान लीजिए, और दूसरा त्रिभुज आपको कैसा दिया गया है देखिए यहीं पर, एक D B C, D B C, ये दो त्रिभुज हो गए बने हुए। यदि ए डी यानी नीचे की ए डी, ये साइड ए डी और बी सी, ये जो हमारा डाय-, डायगोनल बन रहा है, को ओ पर प्रच्छेद करें तो दर्शाइए A B C, A B C धर का Triangle और डी बी सी जो है ओ ए बटे ओ डी है कि नहीं है। तो आइए इसको हम शुरू करते हैं, सॉल्व करते हैं। सवाल आपके समझ में आ गया होगा। तो यहाँ देखिए दो त्रिभुज दिए गए हैं, तो यहाँ पर हमको जो दर्शाना है वो दिया गया है कि एक Triangle है, ये हम देखते हैं इस तरीके से बनाया गया है, जो डायग्राम हमें प्रोवाइड कराया गया है कुछ इस तरीके का है, B D C A N O, और हमें प्रूव करना है एरिया के टर्म्स में। तो हमें प्राप्त यहाँ पर क्या है कि हमें Triangle एक दिया गया है, ये हम ले लेते हैं ए बी सी और, और क्या ले लेंगे, एक Triangle ले लेंगे डी बी सी ले लेते हैं। ये दो चीज़ें हमने ले ली यहाँ पर, इन दोनों ट्रायंगल्स की सहायता से हमें कंसीडर करना है। अब देखिए यहाँ अगर हम देखें Triangle जो है यहाँ सिद्ध करेंगे ए ओ ई ले लेते हैं, ए देखिए यहाँ कौन सा आएगा, ए आएगा, ओ आएगा, यहाँ पर ए, एक कंस्ट्रक्शन हमको करना पड़ेगा। हम ए ई को परपेंडिकुलर लिख देते हैं बी सी पर। देखिए ए, ए ई को हम परपेंडिकुलर बी सी पर लिख देते हैं। इसी तरीके से डी एफ को हम परपेंडिकुलर लिख देते हैं बी सी पर, यहाँ से ऐसे देखिए ये हमारा बन जाएगा। तो हम लिख सकते हैं ए ई ओ में लिखते हैं ए ई, ये आपको कंस्ट्रक्शन करना होगा अलग से। तो जैसे ही हमने लिखा इसमें तो क्या आ जाएगा, angle A E O equal to 90 degree मिल जाएगा, क्योंकि हमने कंस्ट्रक्शन किया है। तो ये आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, 90 डिग्री का एंगल मिल जाएगा ई वाला। उसी तरीके से आपको वहाँ पर क्या मिल जाएगा, दूसरे में आपको मिल जाएगा डी ई ओ, यानी यहाँ क्या मिलेगा, डी एफ ओ आएंगे, तो यहाँ भी आपको 90 डिग्री का मिल जाएगा। तो इस प्रकार क्या होगा, A E O equal to triangle D F O equal हो जाएंगे। अब इक्वल हो जाएंगे तो इनको हम क्या कह सकते हैं, ये शीर्षाभिमुख कोण भी हम इनको, जैसे डी एफ ई 90 90 दोनों हो गए, जब 90 90 दोनों हो गए, दोनों 90 हैं, तो इस वजह से एक शीर्षाभिमुख कोण हम इसका ले सकते हैं। कौन से, देखिए ए ओ इधर का कोण, ये कोण और ये कोण इधर का, आप देखिए यहाँ कोण और यहाँ कोण, दोनों कोण क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो उन्हें हम यहाँ पर आसानी से लिख सकते हैं। देखिए कौन से दो कोण, आपके दोनों कोण आएंगे, कोण ए ओ ई इक्वल टू कोण डी ओ एफ, ये कैसे हो जाएंगे, शीर्षाभिमुख भिमुख कोण हो जाएंगे ये। और जैसे हो जाएंगे तो हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए ओ ई सिमिलर हो जाएंगे Triangle डी ओ एफ, किसकी वजह से, ए ए समरूपता, समरूपता से। और जब समरूपता से हो जाएंगे तो इनकी भुजाएं क्या हो जाएंगी, संगत हो जाएंगी। और जैसे भुजाएं संगत हो जाएंगी तो क्या लिख देंगे यहाँ पर, यहाँ लिख देंगे कि इनकी, इनकी भुजाएं, इनकी संगत भुजाएं समानुपाती, समानुपाती हैं, ये चीज़ हम लिख देंगे। तो क्या लिखेंगे, A E divided by D F equal to A O और डी ओ। आप अपने डायग्राम में देखते रहिए आप। तो इस प्रकार ये समीकरण हमारे पास क्या आ जाएगी, थर्ड आ जाएगी। अब जब थर्ड आ जाएगी तो हम इसको एरिया के रूप में कंसीडर कर सकते हैं। और जैसे ही, क्योंकि हमको एरिया के टर्म्स में ही यहाँ चाहिए, तो हम लिखेंगे A B C equal to half base into height. तो बीस बेस क्या होगा हमारा, बी सी होगा, हाइट क्या होगी हमारी, हाइट हो जाएगी यहाँ, हाइट हमारी हो जाएगी ए और ई हो जाएगी। इसी प्रकार दूसरे एरिया का लिखेंगे D B C equal to एक बटे दो B C multiplied by D F आ जाएगी। दोनों को हम क्या करें, दोनों को हम आसानी से डिवाइड कर दें। जब डिवाइड करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर क्या मिलेगा, area A B C divided by area triangle D B C equal to half B C E बटे बटे बी सी गुणे डी एफ, ये आएगा। और जैसे ही हमने ये लिखा तो आप देख सकते हैं कि ये चीज़ कैंसिल आउट हो जाएगी। तो यहाँ आपको क्या मिलेगा, बचेगा आपके पास A E divided by D F बचेगा। तो ये हमारी समीकरण क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी। थ्री और फोर के सापेक्ष अगर हम लिखना चाहेंगे, थ्री और समीकरण जो हमारे पास समीकरण आएगी इक्वेशन थ्री और फोर से जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, area A B C divided by area triangle D B C equal to A O बटे ओ डी, ये चीज़ हमारे मिलेगा। तो यहाँ पर जो भी कुछ है वो हमें मिल जाता है, प्रूफ हो जाता है। तो ये चीज़ हमें इस प्रकार यहाँ प्रूफ करनी थी। अब क्वेश्चन नंबर चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर चलेंगे हम फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर जो हमारे पास फोर है उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल बराबर हो तो सिद्ध कीजिए कि वह त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं कि नहीं। तो इन्होंने कहा कि दो समरूप जो यानी सिमिलर Triangle हैं उनके क्षेत्रफल अगर बराबर हैं तो हमें सिद्ध करना कि वो सर्वांगसम होंगे कि नहीं होंगे। तो आइए इस क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ जो है हमें क्या मिला, हमें जो दिया गया है वो दिया गया है Triangle, मान लीजिए A B C, A B C हमने एक माना और एक कहा दूसरा हमने मान लिया डी ई एफ, यानी एक Triangle हमने ऐसे मान लिया, एक Triangle हमने ये मान लिया, कैसे भी। तो ये माना ए, ये माना बी, ये माना सी, इसी तरीके से ये माना डी, ये माना ई और ये माना एफ। दो Triangle हमने ऐसे मान लिए। इस तरीके के कोई भी ट्रायंगल्स आप ले सकते हैं। तो इन्होंने कहा कि ये जब चीज़ें बराबर हैं तो हमें उन्होंने कहा कि एरिया जो है इसके दोनों के हमें क्या दिया गया है, बराबर दिए गए, यानी ए B C equal to area, ये सब गिवन है, जो अभी हम लिख रहे हैं ये हमको सवाल में ही दिया गया है, तो ये चीज़ तो इतनी दी गई थी। अब जैसे ही एरिया ये दी गई है, इक्वल दी गई है, तो हम इसको कैसे यूज़ करेंगे, अब सवाल को लगाते हैं। आप डायग्राम देख लिए, अब कैसे लगाएंगे, तो सबसे पहले इसके प्रमेय को यूज़ करेंगे। तो area triangle A B C लिखेंगे divided by area triangle D E F, तो इक्वल टू क्या लिखेंगे, ए बी एक साइड को ले लेते हैं बटे डी ई का होल स्क्वायर। ऐसे ही बाकी भी तो दो साइड्स होंगी हमारी, तो B C divided by E F भी लिख सकते हैं, इक्वल टू एक तीसरी बची तो A C divided by D F भी हम लिख सकते हैं। ये तीनों हमने बराबर लिख दी। अब लेकिन हमें ज्ञात यहाँ क्या है, हमें जो ज्ञात है एरिया कहा गया कि triangle A B C equal to area triangle D E F, ये दोनों बराबर हैं। तो एरिया बराबर होने का मतलब है कि हम क्या कह सकते हैं कि area equal to triangle A, जब एरिया बराबर होगा तो उसका अनुपात भी बराबर होगा, यानी, यानी वन आएगा। कहने का मतलब अगर रख देंगे भुजाएं तो वो भी एक ही जैसी आएंगी, D E F equal to one आएगा। यही तो मतलब हुआ। उस अगर हम उसको इस साइड में ले आएँ तो ये चीज़ हो जाएगी। अब अगर हम ये चीज़ लिख सकते हैं तो आप सोचिए कि क्या हो सकता है, यानी सीधा सा मतलब जो अभी हमने रेशियो सारे लिखे थे ए बी और डी ई का होल स्क्वायर इक्वल टू तीनों साइड्स का जो हमने लिखा था वो भी तो बराबर हो जाएगा तुरंत, यानी ई एफ का whole square equal to A C divided by, आप देखिए अपनी नोटबुक में कि इक्वल टू हो जाएगा, ये किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर हो जाएगा। अब वन के बराबर हो जाएगा तो आप एक एक रेशियो को चेक करिए। देखिए एक रेशियो को अगर हम चेक करें तो हमें क्या मिलेगा, देखिए सब होल अप स्क्वायर में आ जाएंगे और सबके अगर स्क्वायर हटा दें तो वन का तो वर्गमूल वन ही होता है, यानी स्क्वायर रूट अगर हम वन का लिखेंगे तो हमें तो वन ही मिलेगा ना। तो इक्वल टू आप देखिए B C divided by E F divided by A C divided by D F equal to one ही तो मिलेगा। और जैसे ही वन मिलेगा तो आप क्या लिख सकते हो, देखिए ए बी डिवाइडेड बाई अगर हम डी ई की बात करें तो ये वन के बराबर होगा, और वन के बराबर होने का मतलब क्या है, ये A B equal to डी ई होगा, यानी एक भुजा दूसरे भुजा के बराबर हो गई। अब दूसरी की बात करते हैं, इसी प्रकार तीनों हो जाएंगे ना, बी सी डिवाइडेड बाई क्या मिलेगा आपको, ई एफ, यहाँ भी वन, इसको जैसे आप लिखोगे तो बी सी इक्वल टू क्या मिलेगा, ई एफ मिल जाएगा। इसी प्रकार ए सी की बात करें तो ए सी डिवाइडेड बाई आपको क्या मिलेगा, D F equal to one, यहाँ भी आपको A C equal to D F मिल जाएगा। तो ये आप देखेंगे कि सारी भुजाएं और सारे कोण एक जैसे हो गए तो क्या हो जाएंगे, संगत भुजाएं समान हो गई, तीनों संगत भुजाएं समान, तीनों कोण समान। तो आप क्या लिख सकते हैं कि सब जब समान हैं तो आप लिख देंगे कि Triangle A B C सर्वांगसम का चिन्ह लगा देंगे कि D Triangle D E F, जब सभी भुजाएं आमने सामने के बराबर तो ट्रिपल एस या ट्रिपल ए जो हमारी कसौटी है उसके तहत ये सर्वांगसम हो जाएंगे। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि ये हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया। तो ये हमारा जो क्वेश्चन था उसे हमने आसानी से जो है सिद्ध कर लिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो आप शेयर ज़रूर करिए, लाइक करिए, अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करिए और सब्सक्राइब अगर चैनल को नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। धन्यवाद। जिससे और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको ये वीडियो जैसे ही हम अपलोड करेंगे आपको तुरंत वीडियो प्राप्त हो जाएगा, प्राप्त हो जाएगा उसका नोटिफिकेशन। इसी के साथ मिलते हैं अगले क्वेश्चंस में, अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।